हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel to the point पर। तो जैसे कि आप थंबनेल देख ही चुके हैं गाइस कि आज हमारा जो टॉपिक है वो है providentfund के बारे में, EPF, GPF, PPF जो भी है आपके सारे आज हम क्लियर करेंगे डाउट्स। एंड इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत ना पड़े। मेरा ये पूरा ट्राई रहेगा गाइस कि मैं आपको पूरी जो है इन्फॉर्मेशन दे सकूं टू द पॉइंट गाइस। ठीक है गाइस, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात कर लेते हैं गाइस providentfund से, क्योंकि गाइस ये टर्म्स पढ़ने से पहले हमें providentfund के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो providentfund, जिसे हिंदी में बोलते हैं गाइस भविष्य निधि, तो इन सिंप और मैं अपनी भाषा में बताऊं आपको इसको, तो आप इसे मानिए कि ये आपकी एक गुल्लक है गाइस। मतलब भविष्य में आपका कोई भी खर्चा होने वाला है या फिर आपके पास पैसे आने बंद हो जाएं, पर फिर भी आपका जो है गुजारा चल पाएगा, तो वो ये गुल्लक आपकी उसमें मदद करेगी गाइस। तो, तो कैसे मदद करेगी गाइस, ये आपका pf जो है providentfund, ये आपका एक ऐसा अकाउंट होता है जो कि जिसमें कि आपका पैसा जो है, आपकी जो इनकम होती है या कोई भी आपसे आपकी सैलरी आ रही है उससे जो पैसे ये ऑटोमेटिकली काट लेती है, ठीक है। और ये आपके सेविंग्स का काम भी करती है। ये एक सेविंग, जैसे आपका बैंकों में अकाउंट होता है ना, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, उसी तरह का ये भी अकाउंट अकाउंट होता है आपका। इसमें क्या करता है कि पैसे ऑटोमेटिकली इसमें रख दिए जाते हैं आपके काट कर, और जो आपका ताकि आपके भविष्य में आपके काम आ सके। ये आपके लॉन्ग टर्म के लिए रखे जाते हैं गाइस। ये आपके कोई ये नहीं कि आपके एक साल के लिए रख दिया आपने, दो साल की, ये लॉन्ग टर्म के लिए रखे जाते हैं जब तक आप यार तो रिटायर नहीं हो जाते, या फिर आपका जब तक मतलब वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि कितने टाइम बाद आप इसको निकाल सकते हैं। एंड ये फुली सिक्योर होता है गाइस, तरीका फुली सिक्योर मतलब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इसमें से एक पैसा तो एक रुपया तो क्या एक पैसा भी कोई निकाल नहीं सकता, छेड़ नहीं सकता इसमें आपका, ठीक है गाइस। तो ये तो बात हो गई है गाइस providentfund के बारे में। providentfund बार बार बोलने से बचने के लिए हम सिर्फ शॉर्ट में बोल देते हैं गाइस pf। तो आपने घबराना नहीं है, pf को ही providentfund बोला जाता है, ठीक है गाइस। तो pf के तो हो गया हमारा क्लियर, ये समझ आ गया आपको। अब बात कर लेते हैं EPF एंड PPF। तो गाइज इसी pf के अगर आगे हम ई लगा दें तो ये EPF बन जाता है, और इसी pf के आगे अगर हम पी लगा दें तो ये PPF बन, बन जाता है। अब गाइज ये दोनों टर्म होते ही ये providentfund ही हैं, एक तरह के एक pf ही हैं दोनों ही, ये बस उसमें ये एम्प्लॉयमेंट providentfund है, वो पब्लिक providentfund है। अब होता क्या है गाइज कि जो EPF है ये उन्नीस सौ बावन में आया था गाइज, सरकार ने इसे उन्नीस सौ बावन में स्टार्ट किया था, और जो PPF है इसे सरकार ने उन्नीस सौ अड़सठ में स्टार्ट किया था, नाइनटीन सिक्सटी एट में। अब इन दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है, जो गाइस जो EPF टर्म है ना, ये उन लोगों के लिए यूज़ की जाती है जो सरकारी नौकरी वाले लोग हैं, या फिर कोई पब्लिक सॉरी जो प्राइवेट कंपनी में लगे हुए हैं, या फिर सरकारी और प्राइवेट कंपनी से जो जुड़े लोग हैं जो वहाँ पर काम करते हैं, उन एम्प्लॉयज़ के लिए लगता है ये employee providentfund, ठीक है गाइस। और जो PPF है, अब जो आम नागरिक है जो कहीं काम नहीं करता, उसने अपना ठेला डाला हुआ है, कोई अपनी एक टीन की चादर डाल के एक चाय की दुकान खोली है, या फिर कोई भी दुकानदार है, बिजनेसमैन है, इंडिविजुअल पर्सन है कोई जो जिसकी इनकम सोर्स ऑफ इनकम है, ठीक है, थोड़ा बहुत, तो वो अगर उसके लिए गाइज ये टर्म यूज़ की जाती है PPF, पब्लिक Provident Fund. ये आम आगरी या सामान्य लोग या कोई सामान्य व्यापारी है, बिजनेसमैन है, उसके लिए ये टर्म यूज़ की जाती है PPF. और जो वहीं EPF है वो मैंने आपको बता दी है, वो आपके कोई नौकरी, गवर्नमेंट employee है, पब्लिक सेक्टर में काम करता है, कोई कंपनी में काम कर रहा है, उस व्यक्ति के लिए टर्म यूज़ की जाती है EPF गाइस, ठीक है। तो इतनी बात आपको क्लियर है।
नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो गाइज EPF में जो आपका EPF होता है ये कंपलसरी होता है, आपके आ, सरकार को काटना ही पड़ता है। यहाँ पर आपका EPF जो आपकी सैलरी होती है वहाँ से वो ऑटोमेटिकली काट ले दिया जाता है। अगर आपका प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं तो वहाँ पर अगर प्राइवेट सेक्टर में अगर आपके 20 से ज़्यादा लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं तो ये उस कंपनी की जिम्मेदारी होती है कि वो आपका EPF काट ले, ठीक है गाइज। वहीं अगर आपकी PPF की बात करी जाए तो वो आपका ऑप्शनल होता है, क्योंकि गाइज अब आम नागरिक है, कोई किसी दिन उसकी इनकम हो रही है, किसी कभी उसकी इनकम नहीं हो रही है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो उसका EPF है, मतलब PPF है सॉरी, वो ऑप्शनल रखा गया है, ठीक है। आप वो जमा करवा सकता है इसे या नहीं भी करा सकता है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। वहीं पर नेक्स्ट बात कर लेते हैं गाइज नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ये जो आपका सारा पैसा है जो आपका इकट्ठा किया जा रहा है गुल्लक में, तो ये रखा कहाँ जाएगा? तो EPF वालों का पैसा रखा जाता है गाइज EPFO, मतलब एम्प्लॉयमेंट Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन, इसका आपका ये सारे गुल्लक को रखती है, मतलब कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एक आपका बनाया गया है जहां पर आपका ये सारा पैसा रखा जाता है। अब सरकार इसके लिए आपका जिम्मेदार होता है श्रम मंत्रालय गाइस। और वहीं आपका जो PPF होता है इस या यहाँ पर आपका पैसा कौन रखता है, यहाँ पर आपका पैसा रखा जाता है बैंकों में या पोस्ट ऑफिस में। यहाँ पर आप ये अपना अकाउंट खुला सकते हैं, जो आम आदमी लोग होते हैं वो अपना अकाउंट यहाँ पर खुलाते हैं गाइस, और इसके लिए जिम्मेदार होता है आरबीआई गाइस, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ गाइस। तो अब जो नेक्स्ट पॉइंट है गाइस, अब आपकी जो EPF है, अब आपकी इसमें सैलरी आ रही है, मान लीजिए आपकी सैलरी सौ रुपये है, ठीक है, एक एग्जांपल के लिए मान लीजिए सौ रुपये है, तो आपको EPF में आपका ट्वेल्व परसेंट, मतलब आपकी सैलरी का ट्वेल्व परसेंट जो है इसमें काट काटा जाता है। तो मतलब मतलब EPF में जमा हो जाएगा आपका। तो मतलब सौ रुपये सैलरी है तो आपका बारह रुपये जो है EPF में जमा कर दिया जाएगा, EPF अकाउंट में। और वहीं आपकी बात कर लीजिए PPF में, वहाँ पर आपकी कोई लिमिट नहीं रखी गई है, ऐसी परसेंट की कोई लिमिट नहीं रखी गई, क्योंकि वहाँ पर आपकी सैलरी का पता नहीं है, ठीक है गाइस। तो वहाँ पर क्या किया गया है, वहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक की जो है लिमिट रखी गई है, मतलब आप पाँच सौ रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक इसके बीच में जितना भी जमा करवा सकते हैं। बात कर लेते हैं इसमें आपको ब्याज कितना मिलता है। अब आप किसी चीज़ को कहीं पर रखवा रहे हैं, पैसे रखवा रहे हैं, तो आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो EPF में आपको इंटरेस्ट मिलता है eight to nine percent guys. और वहीं PPF की बात कर ले जाए, वहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलता है सेवन टू एट परसेंट, ठीक है। और इन जब आपको ये पैसा सारा रिटर्न किया जाता है तो ये इंटरेस्ट के साथ आपको वापस किया जाता है। जब आपकी आप रिटायर, जो एम्प्लॉयमेंट Provident Fund है इसमें आपको रिटायरमेंट के बाद पैसा दिया जाता है, और जो आपका PPF है उसमें आपकी लिमिट रखी गई है पंद्रह साल, मतलब पंद्रह साल बाद आपको पैसा लौटाया जाएगा। लेकिन अगर आपको इमरजेंसी पड़ जाए, मतलब आपको कई लोग होते हैं ना कि मतलब उनको इमरजेंसी पड़ जाती है, मतलब उनको आस पड़ोस से पैसा नहीं मिल रहा, रिश्तेदारों से पैसा नहीं मिल रहा है और उनको इमरजेंसी में पैसा चाहिए भी, तो गाइज़ वो कहाँ से लाएँ अब पैसा? तो होता है, आपने एक फ़िल्म देखी होगी सलमान खान की, मुझसे शादी करोगी, तो वहाँ पर उसे जब भी ज़रूरत पड़ती थी वो अपनी गुल्लक को तोड़ता रहता था एक एक करके। तो गाइज़ यहाँ पर भी वही हिसाब है, आपके पास जब आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो आप कहाँ पर जाओगे? अपनी गुल्लक के पास, मतलब अपने Provident Fund की तरफ। ठीक है गाइज़, तो Provident Fund पर आप जब जाओगे तो वहाँ पर आपको क्या होगा? तो वहाँ पर क्या होता है गाइस कि आपको सरकार जो है पाँच साल के अंदर पार्शियल विड्रॉल का ऑप्शन देती है, मतलब आप पाँच साल में जो है पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं, मतलब आप पूरी गुल्लक को नहीं तोड़ सकते हैं, मतलब आप उसमें से कुछ पैसा जो है निकाल सकते हैं। तो ये पार्शियल विड्रॉल की कहानी है। तो मतलब आप उसमें से कुछ पैसा तो निकाल सकते हैं, लेकिन पूरी उसको खाली नहीं कर सकते अपनी गुल्लक को। ठीक है गाइस, तो यही बात एम्प्लॉयमेंट Provident Fund में भी लागू होती है और पब्लिक Provident Fund में भी लागू होती है। जो इन इन दोनों की खास बात है वो क्या है गाइस कि आपका ये डेप्ट लाइबिलिटी होती है एंड टैक्स फ्री होता है गाइस, मतलब बिल्कुल भी टैक्स इसमें आपको नहीं चुकाना पड़ता है। जब आपको ये पैसा मिलता है ना गाइस, तो एक रुपया भी इसमें, चाहे आपका वो दस लाख बन जाए, बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख, मतलब आपको उसमें एक रुपया भी सरकार को नहीं देना पड़ता, मतलब किसी को भी नहीं देना पड़ता है, टैक्स फ्री रहता है गाइस। एंड डेप्ट लाइबिलिटी का मतलब क्या है गाइस कि आपका मतलब अगर आपने मतलब काफ़ी उधार किया हुआ है, बैंक से उधार किया हुआ है, कहीं से उधार लिया हुआ है और आपको वो चुकाया नहीं जा रहा है, तो अब वो पर्सन या वो बैंक आपके Provident Fund की तरफ देखता है, मतलब कि आप वो बोलेगा कि मुझे Provident Fund से पैसा ला के दो, तो सरकार मना कर देती है कि नहीं, ये Provident Fund से आपको एक रुपया भी नहीं मिलेगा। तो ये बिल्कुल डेप्ट लाइबिलिटी एंड टैक्स फ्री है, मतलब बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है। तभी कहते हैं इसको ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है, क्योंकि इसमें से एक पैसा भी कोई चुरा नहीं सकता गाइस। ठीक है, कोई भी आप नहीं ले सकता इसमें से, आप सिंपल लैंग्वेज में समझिए। और गाइस अगर हम बात कर लेते हैं, अब हम ये सारी बातें तो होगी EPF और PPF के बारे में गाइस। और ये एक बात हो रही है इनमें गाइस कि ये लाइफ में आपका अकाउंट EPF और PPF ये है तो दोनों ही Provident Fund, एक ही एक नाम है, बस EPF अलग टर्म कर दिया हमने नौकरी वालों के लिए और सामान्य लोगों के लिए हमने PPF बोल दिया गया है। एंड गाइज इसमें जो ये अकाउंट खुलता है ना गाइज, ये लाइफ में आपका एक ही अकाउंट होता है। जैसे आपका पैन परमानेंट अकाउंट नंबर है वो एक है ना, वैसे ही ये भी आपका एक ही अकाउंट खुलता है गाइज लाइफ में। अब आप उसको बोलोगे कि आप इस गवर्नमेंट या प्राइवेट ये इसको इसमें कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो गाइज अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में चले जाओ तो सरकार आपके उस अकाउंट में, एक ही अकाउंट में, उसी अकाउंट में गाइज पैसा डाल देगी। अगर आप सरकारी नौकरी छोड़कर प्राइवेट में चले जाओगे तो प्राइवेट वाले उसी, उसी अकाउंट में डाल देंगे, मतलब आपका अकाउंट एक ही रहेगा चाहे आप जहाँ मर्जी नौकरी करें। ठीक है गाइज, तो इसमें ये बात इंपॉर्टेंट थी तो ये मैंने बता दिया आपको। अब गाइस बात कर लेते हैं GPF एंड VPF, ये क्या होता है। तो GPF आप समझिए गाइस, कोई सरकारी कर्मचारी है या कोई आ, कोई भी पर्सन है, अगर उसके पास अपना epf कटाने के बाद भी अपने घर खर्चों के आ, मतलब उसका घर खर्चा भी इतना नहीं हो रहा है, उसको पैसों की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल में, वो नौकरी भी कर रहा है और उसको इतनी ज़रूरत नहीं है, उसके जो बच्चे हैं वो भी पैसा कमा रहे हैं, तो उसके घर में पैसा बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो रहा है, तो वो क्या करेगा, तो वो कर कहता है कि जो मेरा epf है जो कि मेरा बारह परसेंट कट रहा है गाइस, उसको बढ़ाकर बारह परसेंट से ज़्यादा बढ़ाकर, मतलब उसकी लिमिट से एक्सीड करके और मतलब उसमें आप मेरा ज़्यादा epf काट लें, तो उस उस टाइम उस टर्म को बोल दिया जाता है गाइस GPF. मतलब आपकी 12 परसेंट की लिमिट से ज़्यादा जब आप अपना epf जमा करवा देते हो तो उसे बोल दिया जाता है GPF. और वहीं अगर आम नागरिक के लिए, सामान्य लोगों के लिए PPF में ये चीज़ लागू कर दी जाए तो उसे बोल दिया जाता है VPF, मतलब वॉलंटरी providentfund. ठीक है गाइस, तो यही बात थी गाइज GPF और पी VPF में दो डिफरेंस ये आते हैं। तो उम्मीद है गाइज वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, सारी मेन पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। और अगर आपको कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। वीडियो लंबा ना हो तो उसके लिए मैंने काफ़ी ट्राई किया कि जल्दी से आपको जो जो मेन पॉइंट्स है वो आपको बता दिए जाए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें for more informative videos. Thank you very much, have a nice day, जय हिंद।